नमस्कार, मैं आपका आज का एमएस वर्ड साथी शैलेश और आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे ऑप्शन के बारे में जहां पे अगर आपको कोई भी साइंटिफिक या मैथ का फॉर्मूला अगर अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना है तो उसको कैसे कर सकते हैं। मैंने अपने पिछले वीडियो में यानी सिंबल वाले वीडियो में बताया था कैसे सिंबल इंसर्ट करते हैं। वहीं पर इक्वेशन वाला भी ऑप्शन है, पर जैसा मैंने कहा था कि मैं अपने अगले वीडियो यानी इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इक्वेशन वाले ऑप्शन को कैसे यूज़ करते हैं। तो आइए चलते हैं उसको यूज़ करने के लिए। हम पहले ब्लैंक स्पेस यानी खाली जगह पर आ जाते हैं। नीचे इंसर्ट वाले टैब में सिंबल वाले ब्लॉक में सिंबल के ऊपर इक्वेशन का ऑप्शन है, जिसके ड्रॉप डाउन पर मैं अभी क्लिक कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ से अगर आपको कोई भी चाहिए फॉर्मूला या इक्वेशन, वो आप यहाँ से ले सकते हैं। जो भी पहले से अवेलेबल है वो इस यहाँ पर आप स्क्रॉल करके ये जो स्क्रॉल बार है यहाँ से ले सकते हैं। तो मैं ये वाला फार्मूला या इक्वेशन ले लेता हूँ। देखिए जैसे मैंने उस इक्वेशन पर क्लिक किया है, इसके बाद एक नया टैब ओपन हो गया है इक्वेशन वाला, इक्वेशन टूल्स के अंडर। तो जैसे हम पिक्चर पर क्लिक करते हैं तो पिक्चर टूल्स वाले टैब ओपन होते हैं, वैसे ही इक्वेशन के लिए भी एक नया टैब ओपन हो गया है। तो यहाँ पर इक्वेशन में टूल्स में पहला ऑप्शन है इक्वेशन, जहाँ पर बहुत सारे बिल्ट इन फॉर्मूले पहले से हैं। इसके अलावा मोर इक्वेशन पे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको राइट साइड में और भी इक्वेशंस मिल जाएंगे। तो ये पूरा स्क्रॉल करके आप जो चाहे वो इक्वेशन यहाँ से ले सकते हैं। फिलहाल के लिए हम इसी इक्वेशन पर आगे बढ़ते हैं। इसके नीचे इंक इक्वेशन का ऑप्शन है, तो अगर आप कोई इक्वेशन को लिखना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो इंक इक्वेशन पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर एच टू ओ लिखने की ट्राई करता हूँ। यहाँ पर मैंने एच, ये टू और ये ओ लिख दिया है। तो देखिए ये अभी यहाँ पर मुझे इन्फिनिटी का साइन दिखाई दे रहा है टू और ओ की जगह पर। तो अगर मुझे लगता है कि ये सही नहीं दिख रहा है तो मेरे पास इरेज करने का ऑप्शन है, यहाँ से मैं इसको इरेज कर लेता हूँ इन दोनों को, फिर से राइट पर करता हूँ और यहाँ पर थोड़ा ठीक से वापस से लिखने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए अभी एच टू ओ ये अभी थोड़ा ज़ीरो की तरह दिखाई दे रहा है। मैं इसको क्या करता हूँ, दूसरा ऑप्शन ट्राई करते हैं, सिलेक्ट एंड करेक्ट पर क्लिक करते हैं और यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको अभी यहाँ पर प्रीव्यू में देख के करेक्ट कर लेंगे। तो जैसा भी मुझे चाहिए, मुझे चाहिए एच टू ओ, तो मैं यहाँ से ले सकता हूँ। देखिए इस पर ये एच टू ओ ऐसा दिखाई देगा। अब ये आ गया है, जो मैंने यहाँ पे ट्राई किया था वो यहाँ पे आ गया है। अगर मुझे लग रहा है नहीं मुझे इसे हटाना है तो मैं यहाँ से क्लियर भी कर सकता हूँ। अगर मैं उसको इंसर्ट करना चाहता हूँ तो मैं इंसर्ट भी कर लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर एच टू ओ आ गया है। ये जो हमने यहाँ पे इंसर्ट किया था इसको बैक स्पेस से मैं अभी हटा दे रहा हूँ क्योंकि वो हमने सिर्फ एक ट्राई करने के लिए किया था। तो अभी ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे यूनिकोड या लाटेक्स, तो ये अलग अलग फॉर्मेट है, आप जिसमें लेना चाहो इस पर भी ले सकते हो। देखिए इसमें इस तरह से आ गया है। अगर आप यूनिकोड में करना चाहते हो तो आप उसको वापस से यूनिकोड में कर सकते हो। अगर आप कोई टेक्स्ट ऐसा फॉर्मूले में लिखना चाहते हो जो यहाँ पे मैथ वाला नहीं हो तो आप ए बी सी टेक्स्ट को यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर एडिट भी कर सकते हो। ठीक है, मैं इसको वापस लाटेक्स पे ट्राई कर लेता हूँ या यूनिकोड पे कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए इस तरह से आ गया है।
इसी तरह कन्वर्ट वाले में हमारे पास और भी ऑप्शन है, जैसे करंट प्रोफेशनल है, करंट लाइनर है, प्रोफेशनल पर क्लिक किया, ऑल प्रोफेशनल कर लिया, ऑल लाइनर कर दिया। तो ये अलग अलग फॉर्मेट है। आप देखिए जो भी मैं यहाँ पे बदलते जा रहा हूँ उस तरह से इसमें बदलाव आते जा रहे हैं। ठीक है, ऑल लाइनर पर कर लिया तो ऐसे। अब इस फॉर्मूले में अगर मैं कोई सिंबल बदलना चाहता हूँ तो यहाँ से जो भी सिंबल्स दिख रहे हैं वो आप देख सकते हो, मैं यहाँ से ले सकता हूँ। इसके अलावा ड्रॉप डाउन पर क्लिक करने पर आप और सिंबल्स को देख सकते हैं। अगर आपको इसके अलावा और सिंबल के ऑप्शन चाहिए तो आप ड्रॉप डाउन पर क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पर आपके पास बेसिक मैथ के ये सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ आप देखिए और भी ऑप्शन जैसे ग्रीक लेटर्स हो गया या ज्योमेट्री के हो गए या स्क्रिप्ट वाले कुछ चाहिए, एरो चाहिए, ऑपरेटर्स चाहिए, तो इस तरह से अलग अलग ऑप्शन हमारे पास है। मैं ऑपरेटर्स पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए ये बड़ा लिस्ट है, मैं इसको और भी थोड़ा ट्रैक करके देख सकता हूँ कि किस तरह से अलग अलग जो भी ऑप्शंस हैं इसमें वो एक साथ में दिखे, तो मैं इसको थोड़ा ट्रैक कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये सारे ऑप्शन यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहे हैं। अगर मुझे ये वापस से बेसिक करना है तो मैं इस पर क्लिक करके बेसिक मैथ पर क्लिक कर लूँगा। तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो जिस तरह से सिंबल हमने यूज़ किया था इंसर्ट करने के लिए, उस तरह से यहाँ से हम ये सिंबल्स को भी ले सकते हैं। इसके आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रैक्शन, स्क्रिप्ट और बहुत सारे फॉर्मूले दिखाई दे रहे हैं जो मैथ्स और साइंस में यूज़ होते हैं। अगर आप इनमें से कोई भी फार्मूला लेना चाहते हैं तो आपको बहुत ही सिंपल है, सिर्फ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है, उस फार्मूले पर क्लिक कर देना जो आप लेना चाहते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर आ गया है। इसी तरह आप इसके ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो ये जो ऑप्शन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे थे वो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा आप चेंज टू इनलाइन पर भी कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर आ गया है। चेंज टू डिस्प्ले भी कर सकते हैं वापस यहाँ पे। इसके बाद ड्रॉप डाउन पे आप जस्टिफिकेशन देखेंगे तो अभी सेंटर एज ग्रुप दिख रहा है। अगर मुझे लेफ्ट में चाहिए तो मैं लेफ्ट पर क्लिक कर देता हूँ, अगर मुझे राइट में चाहिए तो मैं इसको राइट पर ले लेता हूँ और सेंटर चाहिए तो सेंटर कर सकता हूँ। तो इसी तरह से मैं इसकी फॉर्मेटिंग कर सकता हूँ। ये थोड़ा छोटा दिखाई दे रहा है, बड़ा करना है तो वापस होम पर आके यहाँ से फॉन्ट साइज़ को मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। फिर से इक्वेशन वाले पर चलते हैं। तो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर्स के अंदर अलग अलग जो आपके साइंटिफिक फार्मूले हैं या मैथ के फार्मूले हैं वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। आप किसी भी फार्मूले को ले सकते हैं और उसमें अगर कोई सिंबल चेंज करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। इसके साथ मैंने आपको इंक वाला ऑप्शन बताया कि अगर आप कोई लिखना चाहते हैं फार्मूला तो भी आप उसको लिख सकते हैं। अब मान लीजिए जैसे इसमें आपने कुछ चेंजेस किए और आप उसको चेंज करके यहाँ पर सेव करना चाहते हैं तो आप राइट क्लिक करके save as a new equation पर क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप save as a new equation पर क्लिक करेंगे एक छोटा डायलॉग बॉक्स ओपन आ जाएगा। तो उसमें आप उस फार्मूले को नाम दे सकते हैं, गैलरी में किस किस नाम से सेव करना है, कौन सी गैलरी में करना है, ऑटो वाले में करना है या पेज नंबर्स में दिखाना चाहिए, हेडर फुटर में दिखना चाहिए, तो वो आप ले सकते हो वहाँ पर। अभी मैं इसको इक्वेशन रखता हूँ। इसके अलावा कैटेगरी में आपके पास अलग अलग है। बिल्ट इन मैं चाहता हूँ कि कोई भी ओपन करे तो उसको एज ए बिल्ट इन ये फार्मूला दिखाई दे, तो वो मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। इसके अलावा अगर फार्मूला जो भी बनाया है तो क्या सोच के बनाया है वो आप थोड़ा सा डिस्क्राइब कर सकते हैं यहाँ पर।
सेव कर, कैसे करना है उसके पास आपके पास नॉर्मल और ऐसे बिल्डिंग ब्लॉक वाले ऑप्शन दिखाई देते हैं। जैसे ये देखिए बिल्डिंग ब्लॉक दिखाई दे रहा है। इसी तरह insert content its own paragraph पर है, या इंसर्ट कंटेंट ओनली करना है, या insert content its own page पर करना है, तो आप अलग-अलग ऑप्शन जिस तरह से आप उसको सेव करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। तो ये देखिए जैसे बाहर क्लिक किया वो चला गया, फिर से इस पर क्लिक किया ये यहाँ पर आ गया है। तो इसी तरह से आप टूल्स, कन्वर्जन्स, सिंबल्स और स्ट्रक्चर्स के अलग-अलग ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद अब आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट में अलग-अलग इक्वेशन या फॉर्मूले कैसे डाले जाते हैं और उनमें अगर कुछ सिंबल्स को चेंज करना है तो कैसे कर सकते हैं। Thank you.